Hello friends,
Welcome back to Darpan boutique.
तो कैसे हैं आप सभी?
आज हम आपको बताने वाले हैं Daily Wear Kaftan होता है वो हम आपको आज बता रहे हैं।
Kaftan बनाना।
और ये Kaftan हमारा कुछ इस टाइप का लगने वाला है। और इस टाइप का हम सुंदर सा Kaftan बना रहे हैं। Sleeves भी हम बनाएंगे, इसमें ज़्यादा बड़ी Sleeves नहीं रख रहे हैं हम। इसमें हम Sleeves पे जो joint आता है ना वो भी हम नहीं लेंगे, प्लेन Sleeves लेंगे। नॉर्मली जैसे हमारी ये वाली Sleeves आती है ना, ऐसे Sleeves लेंगे ताकि उसमें बीच में joint नहीं आए, है ना दीदी?
हाँ, बिना joint वाला लेंगे ना।
हाँ, और ज़्यादातर आप लोग यही गलती कर लेते हैं कि आप यहाँ Sleeves में joint ले लेते हैं। हम joint नहीं लेंगे, हम आपको बताएंगे कैसे बनाना है। और ये Kaftan पहनने के बाद कुछ इस टाइप का लगने वाला है। और हम आपको ये सिंपल टाइप का Kaftan इसलिए बता रहे हैं ताकि आप लोग आसानी से बनाना सीख जाएं। और अगर आप बहुत अच्छे अच्छे कमेंट्स करेंगे, इस वीडियो को बहुत सारा प्यार देंगे, तो हम आपको
और भी अलग अलग टाइप के Kaftan बनाना बताएंगे।
इसलिए आप जल्दी जल्दी वीडियो को लाइक करके वीडियो को शेयर कर दीजिए। तो चलिए करते हैं सिंपल टाइप की Daily Wear Kaftan की कटिंग करना स्टार्ट।
करना स्टार्ट।
फ्रेंड्स, तो Kaftan को बनाना कैसे है, मेजरमेंट कैसे लेना है, ये भी हम आपको बता देते हैं ताकि आपको अपने नाप का बनाने में आसानी रहे। तो चलिए दीदी आपको मेरा नाप लेना बताएंगी।
तो आपको शोल्डर के पास से इंची टेप को रखना है और लंबाई आपको जितनी भी चाहिए हो आप उतनी ले सकते हैं
अपने अकॉर्डिंग आपको किस चीज़ के साथ पहनना है। तो मैं रखने वाली हूँ इसमें 40 इंच। दीदी 40 रख दो मेरी। हाँ
हाँ, इसके बाद लेना है चेस्ट का नाप। 31 इंच चेस्ट का साइज आ रहा है, आपको अपने हिसाब से रखना है, आपका जितना भी नाप आए आप उतना ही रख लीजिए। कमर आ रही है हमारी 26 इंच। अगर आपको और ज़्यादा फिटिंग का चाहिए तो आप साढ़े पच्चीस भी कर सकते हैं, लेकिन नॉर्मल फिटिंग चाहिए तो 26 ठीक है। अब लेना है आपको गले का नाप। आगे का गला है हमारी प्रीति का 5, तो प्रीति अपन 5 ही रखने वाले हैं,
हाँ, मुझे इतना ही चाहिए।
ठीक है। पीछे हो जाओ, पीछे का भी इतना ही।
हाँ,
तो पीछे का गला है प्रीति का 2.5 इंच का और आगे का है 5 इंच का। और इसके बाद आप शोल्डर भी मेजर कर सकते हैं, 14 इंच आ रहा है प्रीति के शोल्डर। बस इसमें इतनी चीज़ों का नाप लेना है और तो आपको कुछ नाप लेना नहीं होगा।
और फ्रेंड्स मैं ये बोल रही थी आपको, नेक जो रहेंगे ना वो थोड़े छोटे ही रखना है, मीडियम रखिए, क्योंकि जो Kaftan होते हैं ना उसके नेक लटकते हैं, है ना दीदी?
हाँ हाँ, लटकते हैं प्रीति।
लटकते हैं तो बताएं उसको आपको मतलब थोड़ा सा छोटा ही रखना है, इसलिए मैंने आगे का 5 और पीछे का 2.5 रखवाया है।
हम्म,
अगर मैं नॉर्मल कोई सा कुर्ता बनाती हूँ तो मैं आगे का 6 रखवाती हूँ, इसलिए मैंने Kaftan में 5 ही रखवाया क्योंकि लटके नहीं वो, है ना,
हाँ, क्योंकि थोड़ा लूज लूज सा होता है ना वो हर जगह से, इसलिए वो लटकता है।
इसीलिए। हाँ, और वो शोल्डर भी उसमें स्टिच वगैरह नहीं रहती, यहाँ से भी थोड़ा लूज रहता है वो, इसीलिए।
हाँ, यहाँ से भी खुला हुआ रहता है।
अगर यहाँ पे ऐसा बॉडी में फिटिंग रहता है ना तो फिर उसकी बात अलग हो जाती है Kaftan, लेकिन यहाँ से ऐसे Sleeves उसी में अटैच रहती है वो, इसीलिए ऐसा होता है। तो चलिए करते हैं आप कटिंग करना स्टार्ट।
हाँ, Kaftan बनाने के लिए हमने जो फैब्रिक लिया है वो है 2 मीटर और 10 सेंटीमीटर का, और इसकी जो विड्थ है वो है 41 इंच की। इसके लिए हम ये वाली लेस यूज़ करने वाले हैं। तो ये लेस है 6 मीटर हमारी, और ये कुछ इस टाइप की लेस है, ये लटकने वाली। और आपको जैसी पसंद हो आप वैसी लेस लगा सकते हैं, पर इसमें लटकने वाली लेस लगाते हैं तो ज़्यादा सुंदर लगता है। और ये जो फैब्रिक हमने लिया है ये हमने अपनी लंबाई के हिसाब से लिया है। अगर आपको और लंबा Kaftan बनाना है तो आप 2.5 मीटर फैब्रिक ले सकते हैं। अब इसकी कटिंग करते हैं हम। बाकी सारे जो हम कपड़े बनाते हैं, कुछ भी कपड़ा कटिंग करते हैं तो उस कपड़े को उल्टा करके रखते हैं, फिर उसके बाद उसमें निशान लगाते हैं। लेकिन जो Kaftan होता है वो अलग बनता है, उसको हम सीधे कपड़े पर निशान लगाते हैं और सीधे कपड़े पर ही उसकी सिलाई होती है। तो इसको पहले हम सीधा कर लेते हैं। कपड़े को हमने सिंगल करके ले लिया है। अब ये वाला जो कपड़ा है हमारा, ये उल्टा कपड़ा है और इस साइड वाला कपड़ा हमारा सीधा है। तो ये हो गई हमारी रॉन्ग साइड, इसको हमने रॉन्ग कर दिया है और ये वाला साइड है हमारा राइट साइड। तो आपको कपड़े को जमाना कैसे है, इसको यहाँ से फोल्ड करेंगे राइट वाली साइड से और रॉन्ग साइड को अंदर कर दिया है हमने। अब इसको ऐसा ही पूरा लंबे में फोल्ड कर लेना है। कपड़े को हमने अच्छा लंबे में बिछा लिया है। अब क्या करना है, आपको ये वाला कपड़ा लेना है और इस साइड लाकर इसको पलट देना है और बराबरी से रख लेना है। यहाँ से आगे पीछे नहीं होना चाहिए, दोनों साइड बिल्कुल एक के ऊपर एक आना चाहिए। अब कपड़े को हमने अच्छे से जमा कर रख लिया है। ये वाली साइड हमारी बंद साइड आ गई है। यहाँ पर भी हमारे दोनों कपड़े बंद हैं, इस साइड से और इस साइड से खुले हुए हैं, इस साइड से और इस साइड से बंद हैं। अब यहाँ से लगाना है हमें शोल्डर के निशान, ये बंद वाली साइड से। शोल्डर हमारे चौदह इंच के हैं तो उसका आधा हो जाएगा सात इंच। सात इंच पर मार्क कर लेंगे। इसमें हमें कोई भी फैब्रिक बढ़ाकर नहीं रखना है क्योंकि यहाँ पर ना सिलाई लग रही है ना सिलाई मार्जिन रखने की जरूरत है। अब लगाएंगे हम आर्महोल्स के निशान। तो आर्महोल्स हम रख रहे हैं सात इंच पर, कमर आएगी हमारी चौदह इंच पर। अब लगाएंगे लंबाई का निशान, तो यहाँ से इंची टेप को रखना है। चालीस इंच हमारी लंबाई है, डेढ़ इंच का यहाँ पर फोल्ड हो जाएगा सिलाई में, तो हमने साढ़े इकतालीस पर निशान लगा लिया है। वैसे हम नॉर्मल जो कपड़े बनाते हैं उनमें दो इंच एक्स्ट्रा रखते हैं लंबाई में, आधा इंच हमारा ऊपर भी सिलाई में दबता है, हमारा दो इंच कपड़ा कवर हो जाता है, लेकिन इसमें ऊपर सिलाई में नहीं दबना है, इसलिए हमने इसको डेढ़ इंच बढ़ाकर रखा है। अब हम फिटिंग के निशान लगाएंगे। सीने की फिटिंग हमारी इकतीस इंच थी, हम इसमें दो इंच लूजिंग ऐड करेंगे तो हो जाएगी हमारी तैंतीस इंच। तैंतीस इंच का चौथाई भाग करेंगे तो सवा आठ इंच आएगा, सवा आठ पर निशान लगा लेंगे। ये आठ और ये दो पॉइंट, सवा आठ। कमर की फिटिंग हमारी 26 इंच थी, दो इंच लूजिंग ऐड करेंगे तो 28 हो जाएगी, 28 का चौथाई भाग करेंगे तो सात इंच आएगा, तो सात पर निशान लगा लेंगे। अब इन निशानों को लंबा कर लेंगे, बहुत ज़्यादा लंबा भी नहीं करना है, इसको इससे मिला देंगे और यहाँ पर एक सीधी लाइन खींच लेंगे। अब हम इसमें ए लाइन का शेप देंगे, तो यहाँ से रखना है स्केल को और यहाँ से ऐसे तिरछे में रख लेना है और यहाँ से लेके यहाँ तक हम रख रहे हैं तीन इंच का। अब यहीं से ऐसा तिरछे में निशान लगा देना है। और आपको एक चीज़ और याद रखना है कि ये ज-, ये जो हमने Kaftan बनाया है, एक Kaftan ऐसा भी बनता है जिसमें हम पूरे नीचे तक सिलाई लगा लेते हैं, लेकिन कुछ-कुछ Kaftan ऐसे भी बनते हैं जिसमें सिर्फ यहाँ तक हिप्स तक सिलाई लगाकर बना लेते हैं, बाकी नीचे से खुला हुआ रख लेते हैं। तो आप ऐसा भी बना सकते हैं और जैसा हम बता रहे हैं ऐसा भी बना सकते हैं, दोनों ही अच्छे लगते हैं। ये तो हो गई हमारे पूरे Kaftan की मार्किंग। अब देखिए यहाँ से यहाँ तक बन गए हमारे ये शोल्डर सात इंच के, और इसके बाद जो फैब्रिक बचा है ये हो गई हमारी स्लीव्स। देखिए हमारी तेरह इंच की स्लीव्स इसमें आराम से बन रही है हमारी। तो ये स्लीव्स बनेगी हमारी यहाँ तक की, तेरह इंच की यहाँ तक की स्लीव्स आ रही है। अगर आप और छोटी करना चाहते हैं स्लीव्स को तो यहाँ से आप कपड़े के रस को थोड़ा सा कम कर दीजिए। यहाँ से चाहे तो आप दो तीन इंच इसको काट के छोटा भी कर सकते हैं। छोटा कर लेंगे तो स्लीव्स थोड़ी सी छोटी आ जाएगी।
अगर आपको और बड़ी स्लीव्स चाहिए, जैसे थ्री फोर्थ चाहिए या फिर फुल आस्तीनें चाहिए आपको, तो फिर आपको क्या करना होगा, बड़ी विड्थ वाला जो फैब्रिक होता है वो लेना पड़ेगा। यहाँ से आपकी चौड़ाई और ज़्यादा होना चाहिए। जब चौड़ाई ज़्यादा होगी कपड़े की तो आस्तीन भी बढ़ जाएगी अपने आप ही, तो फिर है ना आपकी फुल आस्तीनें बन जाएंगी अगर आप बड़ी विड्थ वाला कपड़ा लेंगे तो। अब इसमें कर लेते हैं हम गले की मार्किंग। गले की विड्थ रखेंगे हम सवा दो इंच, गले की लंबाई हम रखेंगे पाँच इंच की, और गले की लंबाई को बिल्कुल भी बढ़ाकर नहीं रखना है। नीचे साइड भी हम सवा दो इंच विड्थ रखेंगे। ये तो हो गया हमारा फ्रंट साइड का गला। अब इसमें लगाएंगे हम बैक साइड के गले के निशान। तो बैक साइड का गला हमारा ढाई इंच का था, ढाई इंच पर निशान लगा लिया और विड्थ तो हमें यही रखना है। पीछे का गला हम इसमें गोल गला बनाएंगे और जो आगे का गला बनाएंगे हम वो बनाएंगे ऐसा फैला वाला वी गला। अब इसी निशान पर से कटिंग कर देंगे। तो पहले हम कटिंग कर रहे हैं बैक साइड का गला। अब इसके बाद नीचे वाले को छोड़ देना है, इसको नहीं पकड़ना है, सिर्फ ऊपर वाले को अकेले पकड़ना है। आगे वाला गला कटिंग करेंगे। ये कटिंग हो गई हमारे दोनों साइड के गले। अब जो यहाँ से साइड से किनारी है ये सुकड़ी हुई है, तो इसको हमें काट कर अलग कर देना है। लंबाई जितनी हमारी चाहिए हमको उतनी ले लेना है, बाकी जो एक्स्ट्रा हो रहा है उसको कटिंग कर देना है। दोनों ही साइड से हमारी कटिंग हो गई है, इसको कर देते हैं साइड में। अब आपको क्या करना पड़ेगा, या तो आपके पास थोड़ा सा कपड़ा एक्स्ट्रा होना चाहिए, लंबाई में ऐसे बचना चाहिए, या फिर अगर आप इस, इसके साथ का मैचिंग का ट्राउजर बना रहे हैं तो उसका कपड़ा ले लीजिए आप। तो हमें यहाँ पर गले के लिए पट्टी चाहिए, पट्टी के लिए हमें थोड़ा सा फैब्रिक भी चाहिए पड़ेगा। तो हम इसका ट्राउजर भी कटिंग कर लेते हैं और उसमें से जो फैब्रिक बचेगा वो उसी की हम पट्टी कटिंग कर देंगे। फ्रेंड्स, मैंने ट्राउजर में से कपड़ा निकाल लिया है कटिंग करके। अब इसमें से हम नेक की पट्टियाँ निकाल लेते हैं। तो नेक की पट्टियाँ कैसे निकालना है आपको, ये बहुत ज्यादा ईजी है जो मैं आपको बता रही हूँ। फ्रेंड्स, इसको हटाने से पहले इसके निशान हम छाप लेते हैं पीछे साइड, क्योंकि इन्हीं निशानों के ऊपर से फिटिंग होगी। तो आपको क्या करना है, इसको ऐसे पलट लेना है, एक बार और पलट लेना है, ऊपर वाले को अकेले, नीचे वाले को कुछ नहीं करना है। यहाँ पर ऐसे नाखून रखना है और इस साइड निशान उठा लेना है, ये देखिए ऐसे, और एक यहाँ पर रखना है, सीने का निशान भी उठा लेते हैं, एक बीच का उठा लेंगे, और एक आध चाहो आप तो यहाँ का भी ले सकते हो, और एक लास्ट का। इसको अभी हटा देते हैं यहाँ से। अब इसमें भी ए लाइन का शेप दे देंगे इसी निशान के ऊपर से। इस निशान के पास से हमने इसको मिला दिया है, तो हमारा निशान तो उठ गया है। इस निशान को भी मिला लेते हैं हम, यहाँ से हमारी फिटिंग आ जाएगी। अब ये हमारा गला तो अलग-अलग हो ही गया है दोनों साइड का, तो इसको ऐसे ही रखना है। अब एक्स्ट्रा फैब्रिक ले लेना है और इसको डबल करके रखेंगे, नाखून लगा लेंगे। अब आपको क्या करना है, इसको पलटना है, इस फैब्रिक को अंदर लेके जाना है और इसको यहाँ पर ऐसे करके रख लेना है बराबरी से। यहाँ से यहाँ तक ये बराबरी से रख लिया है हमने और चौड़ाई में इसको बराबरी से रख लिया है। अब इसी के ऊपर से बराबरी से कटिंग भी कर लेते हैं। ये हमारा अंदर का नेक कटिंग हो गया है, इसको हटा देंगे, Kaftan को साइड में कर लेंगे। अब ये जो हमने पट्टी कट की है इसको डेढ़ डेढ़ इंच बाहर साइड से कटिंग कर देंगे।
ये हमारी नेक की पट्टी भी कटिंग हो गई है। फ्रंट साइड में तो हमारा ये कोना बन रहा है तो यहाँ पर सेंटर का निशान लगाने की ज़रूरत तो है नहीं है, पीछे साइड है लेकिन ज़रूरत, तो यहाँ पर हम सेंटर का कट लगा देंगे। इसकी पट्टी की कटिंग भी हो गई है। इस पट्टी की कटिंग के साथ ही हमारा पूरा Kaftan कटिंग हो गया है। I hope आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा। मैंने इसको स्टेप बाय स्टेप आपको समझाने की कोशिश की है। अगर आपको ये पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अब आपको प्रीति इसकी स्टिचिंग करना बताएगी।
तो चलिए फ्रेंड्स करते हैं Kaftan की स्टिचिंग करना स्टार्ट। और Kaftan स्टिच करना इतना इजी होता है, मैं आपको और इजी तरीके से बताऊंगी ताकि आप लोग आसानी से बनाना सीख जाए। बस आपको वीडियो को बिना स्किप करे ध्यान से देखना पड़ेगा। बस दो से तीन चीज़ होती है और मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से बता दूंगी। सबसे पहले हम लगाएंगे इसमें नेक की पट्टियाँ। तो सबसे पहले तो आपको अगर आपने निशान नहीं उठाए तो वो निशान उठा लेना है। तो दीदी ने पहले ही उठा दिए हैं तो मुझे वो मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। तो सबसे पहले हम इसमें नेक की पट्टी लगाएंगे। तो ये जो पट्टी है ना, इसको हमें ओपन कर लेना है इस तरह से, और यहाँ से हमें इसको बाहर साइड से पतला पतला फोल्ड कर देना है। पट्टी को हमने बाहर साइड से पतला पतला फोल्ड कर दिया है। तो अब हम इसको कर देंगे साइड में और अपने Kaftan को खोलना है और खोल के हमें सीधा करके रखना है। और जो हमारी निशान वाली साइड है वही हमारी सीधी वाली साइड है, कपड़े की राइट साइड। ये हमने इसके नेक को सीधा करके रखा है और मार्किंग वाली साइड से ही हमने इसको रख लिया है क्योंकि यही हमारी राइट साइड है। तो यहाँ से हमें पट्टी के नोक से नोक को मिला देना है, वी की नोक को, और इस तरह से हम इसको रख लेंगे बराबरी से। अब हम इसमें यहाँ पे पूरे में सिलाई लगाएंगे। फ्रेंड्स नेक बनाने के लिए आपको इस तरह से फैब्रिक को मशीन के अंदर रखना पड़ेगा। नेक को पूरे को इस तरह से रख लीजिए। वी की नोक के पास से इस तरह से मिलाना है और नोक के पास स्टार्टिंग नहीं करेंगे, थोड़े आउट साइड से स्टार्टिंग करेंगे, समझ लीजिए शोल्डर के पास से ही। और जो एक सेंटीमीटर आपका दबता है वही दबा के आपको सिलाई लगाना है। नोक के पास से हमने सुई को अंदर रखा है और इसको घुमा दिया है और ये बैक साइड के सेंटर से हम सेंटर को मिला देंगे। यहाँ पे हमने सिलाई को लॉक कर दिया है और बाहर निकाल लिया है। और सिलाई को यहाँ पर आपको एक के ऊपर एक लेना है, आउट नहीं लेना है, नहीं तो आपकी एक सिलाई इधर जा रही है और एक सिलाई इधर जा रही है, वो ना यहाँ से अच्छी नहीं दिखेगी। यहाँ पर देखिए हमारी कितनी बढ़िया फिनिशिंग आई, एक लाइन आ रही है यहाँ पर। और अगर आप सिलाई आउट कर देंगे तो एक लाइन नहीं आएगी आपकी, तो अच्छी नहीं लगेगी। अब आपको वी की नोक में कट लगाना है और उसमें पूरे में गोलाई है तो पूरे में आपको छोटे छोटे कट्स लगा देना है। और कट्स लगाते टाइम आपको इस बात का ध्यान रखना है कि सिलाई नहीं कटनी चाहिए, सिर्फ फैब्रिक ही कटना चाहिए, वो भी अंदर वाला। अब यहीं से मशीन के अंदर ही इसको रखना है और इस फैब्रिक को इस साइड पलट देंगे। मार्जिन यहीं रहेगा, पट्टी इस साइड चली आएगी और इसके ऊपर एक सिलाई लगाएंगे।
तो हमारी ये वाली पट्टी भी लग चुकी है, ये देखिए इस तरह से पट्टी आपकी आ जाएगी। अब आपको जो भी एक्स्ट्रा धागे वगैरह हैं इनको कट कर देना है और अब इसको हम यहीं से उल्टा करेंगे। ये देखिए इस तरह से लेके जाएंगे और उल्टा करके लेकर आएंगे और फिर से वापस अंदर आ जाएंगे और इस पट्टी को पूरा हम पीछे साइड पलटते जाएंगे और इसके ऊपर कच्ची सिलाई लगाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, पट्टी हमारी कुछ इस तरह से आ गई है। यहाँ पर हम बाहर साइड करेंगे पूरे में तुरपाई और ये जो कच्ची सिलाई अभी हमने जस्ट लगाई है इसको हम बाद में हटा देंगे। और सीधा होने के बाद ये हमारा कुछ इस टाइप का आएगा दोनों साइड के नेक। और अगर आप चाहें तो इसमें लेस वगैरह भी लगा सकते हैं, पर मुझे इसको थोड़ा सिंपल ही रखना है क्योंकि ये डेली वेयर है। तो नेक तो हमारा यहाँ पर रेडी हो चुका है। अब हमें कुछ भी नहीं करना है, इसको हमें एक भी किसी भी एक कॉर्नर से स्टार्ट करना है। ये हमारी सीधी वाली साइड है, इसको हम कर लेंगे उल्टा और कोई भी हम एक कॉर्नर ले लेंगे और कॉर्नर से स्टार्टिंग करेंगे यहाँ से लेके पूरे चारों साइड यहीं तक लाके हमें इसको फोल्ड करना है। किस तरह से करना है वो देख लीजिए, ये एक और ये दो, दो पलटी में हम इसको फोल्ड करते जाएंगे। और इसके कॉर्नर्स को हमें कुछ इस तरह से बनाना है। पहले तो हमें इसको यहाँ से ऐसे सीधा ले लेना है और यहाँ से हम इसको पलट देंगे। जितना हम फोल्ड कर रहे हैं उतना ही पलटना है हमें दो बार। सुई को अंदर रखेंगे जब हम टर्न करेंगे। इस तरह से हमारा ये कोना आ गया है और इसके ऊपर लेस लग जाएगी तो और भी ये दब जाएगा। और इसी तरह से आपको चारों कोने बनाने हैं। पहले हम नोक बना लेंगे इसमें ताकि ये नोक बाहर नहीं जाए, फिर इस तरह से मिलाएंगे। ये देखिए कितना बढ़िया आ गई। अगर हम पहले नहीं मिलाते ना तो ये यहाँ से ऐसे बाहर कोना टाइप का निकल जाता तो वो अच्छा नहीं लगता। हमने पूरा चारों साइड से इसको फोल्ड कर लिया है, ये देख लीजिए कुछ इस तरह से दिखेगा आपका चादर टाइप का पूरा पूरा। ठीक है फ्रेंड्स, अब आपको कोई भी एक साइड ले लेनी है, सीधा कर लेना है पहले तो आपको इसको। हमने इसको सीधा कर लिया। क-, कोई भी हमें दामन वाली साइड नहीं लेनी है। ये देखिए ये वाला जो साइड है ना, कम वाला साइड, ये हमारा दामन वाला साइड है। पर जो ऐसा ये वाला जो साइड होता है ना, इस वाली साइड से हमें थोड़े आउट साइड से थोड़ा सा छोड़ देना है और यहाँ से हमें लेस लगाने की स्टार्टिंग करना है। जिस भी कलर की आपकी लेस हो उसी के मैचिंग की गिट्टी आपको ऊपर साइड लगानी है और नीचे साइड आपको जो आपका Kaftan रहेगा उसी की मैचिंग की गिट्टी र-, लेनी है। इस तरह से हम ये लेस लगाना स्टार्ट करेंगे। देखेंगे छः मीटर लेस में से कितनी बचती है और कितनी यूज़ होती है। तो यहीं से हम इस तरह से रखेंगे कि सिलाई हमारी पूरी ढक जानी चाहिए। इसको हमें खींचना बिल्कुल भी नहीं है लेस को, नहीं तो ये ऐसा खींचने से लगता है, ऐसा इकट्ठा सा होता है।
ये देखिए ये हमारा कोना आ गया है। यहाँ पर इसको इस तरह से रख लेना है और यहाँ पर उंगली रखेंगे, इस वाली लेस को लेंगे और यहाँ से इस तरह से, ये देखिए इसको लेंगे और इस तरह से फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर रख लेंगे। ये देखिए तिरछे में वो भी। तो देखिए फ्रेंड्स किस तरह से हमारा कोना बना है, बहुत ही बढ़िया तरह से। इसी तरह से हमें चारों कोने बनाना है। यहाँ से भी हमें इस तरह से कोना बनाना है, यहाँ पर उंगली रख लेना है और इस तरह से इसको फोल्ड करना है। ये देखिए ये बन गया हमारा कॉर्नर। थोड़े से दूर से हम इसको कटिंग कर देंगे, फोल्ड कर दिया। अब यहाँ से हम सिलाई को उतार देंगे और ये देखिए पूरी हमारी लेस लग चुकी है और छः मीटर लेस में से हमारी सिर्फ इतनी सी लेस बची है और वो भी इतनी सी तो वो अंकल ने ज़्यादा ही दे दी होगी। हाँ, अगर आपको लॉन्ग काफ्तान बनाना हो तो आप लेस साढ़े छः मीटर ले लीजिएगा, साढ़े छः मीटर। और अगर ज़्यादा ही लॉन्ग बनाना हो और स्लीव्स भी बड़ी बनाना हो तो आप फिर सात मीटर भी ले सकते हैं। तो हमारे काफ्तान में सभी साइड लेस तो लग चुकी है, अब बस एक ही काम बचा है इसमें फिटिंग करने का। तो ये देखिए हमारा काफ्तान लेस लगने के बाद कुछ इस टाइप का आएगा। इसको यहाँ से हमें ऐसे दोनों कॉर्नर्स को पकड़ना है, ये देखिए पकड़ लिए, और इस तरह से ऐसे मिला देना है और मिला के ऐसे डबल करके इस तरह से रखना है। तो अब हम करेंगे इसकी फिटिंग। तो हमें यहाँ से स्टार्टिंग करनी है, यहाँ से इसको बिल्कुल बराबरी से मिला लेना है। ये वाला कोना इस वाले कोने से और ये नीचे लंबाई वाला लंबाई वाले से, यहाँ से मिलाया। यहाँ से हम पक्की सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे और यहाँ से सिलाई लगाते हुए इस वाले निशान के ऊपर से सिलाई लगाते हुए इस वाले निशान के पास एंड कर देंगे हम सिलाई को। इस साइड की फिटिंग हो जाएगी। इसके बाद हमें ऊपर सिलाई नहीं ले जाना है ना नीचे ले जाना है। इसके बाद हमें इसको पलट देना है। पलटने के बाद हम इस वाली साइड भी फिटिंग करेंगे तो यहाँ से सेम कंडीशन रहेगी, इसको मिलाना है और यहाँ से सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे और यहाँ पर इसको एंड करेंगे सिलाई को। तो चलिए लगाते हैं। यहाँ से हमने इसको बराबरी से मिला लिया है और यहाँ से लेके पूरे जब हम ऊपर तक सिलाई लगाएंगे ना, उसमें पूरे ऊपर यहाँ से लेके पूरे ऊपर तक हमें ये ध्यान रखना है कि यहाँ से ये वाली जो साइड रहेगी ना, इसकी लेस को मैं पलट देती हूँ पहले। ये देखिए ये वाली जो साइड रहेगी ना, इसमें ये जो फैब्रिक है ना, फैब्रिक से फैब्रिक को मिला लेना है हमें इस तरह से पूरा ऊपर तक। ऐसा नहीं कि ये वाला यहाँ आ रहा है तो ये वाला हमारा आउट जा रहा है या फिर ये वाला आउट जा रहा है, तो वो ऐसा नहीं होना चाहिए, बिल्कुल बराबरी से आना चाहिए। इस तरह से हमें फिटिंग लेना स्टार्ट करना है। आप चाहें तो लेस छोड़ सकते हैं क्योंकि धागा अलग हो जाएगा इसलिए।
यहीं पे हमने पक्की सिलाई कर दी है आर्म होल्स के पास। यहीं से हम इसको घुमाएंगे, घुमा के इसी सिलाई के ऊपर हम एक सिलाई और लगाएंगे। सिलाई में हमें ध्यान रखना है कि आउट नहीं जाना चाहिए, इसी के ऊपर आना चाहिए। साइड की फिटिंग हमारी हो चुकी है। अब यहीं से हम इसको पकड़ेंगे और इस साइड पलट लेंगे और निशान तो हमने पहले से ही लगा के रखे हैं, तो इसको भी हम यहाँ से मिलाते जाएंगे और ऐसे ही फिटिंग हम इस साइड की कर देंगे। डबल सिलाई करके इसकी हमारी दोनों साइड की फिटिंग हो चुकी है और ये तो हमारा ऑलरेडी सीधा ही बनता है, उल्टा ही रहता ही नहीं है, इसलिए सीधा करने की ज़रूरत नहीं है। पूरा Kaftan हमारा बन के रेडी हो गया है। तो चलिए मैं आपको अब इसको ट्राउज़र के साथ वेयर करके दिखाती हूँ कैसा लग रहा है। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने अपने Kaftan वाली ड्रेस को वेयर कर लिया है और ये कुछ इस टाइप का लग रहा है। पूरी फिटिंग भी बढ़िया आ गई है, ये देखिए कितने अच्छे से, और बहुत ही ईजी तरीके से हमने आपको बताया है इसको बनाना। जल्दी जल्दी कमेंट करके बताइए आप लोग ये कैसा लग रहा है आपको वेयर करने के बाद, और बनाने में आपको कैसा लगा, सीखने में कि कटिंग स्टिचिंग आसान है या टफ है। बहुत ही सरल तरीके से हमने आपको बनाना सिखा दिया है। आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी, इसलिए जल्दी जल्दी वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को बहुत ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि हम आपको और भी अलग-अलग टाइप के Kaftan बनाना सिखा दें। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में कुछ इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। जब तक के लिए बाय बाय।